बैंकर्स, हमारी जो बातचीत हुई है, आवाज उसमें आपको क्लियर नहीं थी, शायद हम ऑडिबल नहीं थे, इसलिए सारी चीजें आपके साथ मैं वापस दोबारा शुरू कर रहा हूं। देखिए, आपके साथ हमारी जो आज मुलाकात हो रही, मेरी और सुमित सर की जो मुलाकात है आपके साथ, वो बहुत एक स्पेशल बैच के लिए है। ये बैच आपके लिए महापैक होगा और ये कंबाइंड महापैक होगा। कंबाइंड महापैक होने का मतलब ये है कि इसमें आपको जो भी बैंकिंग एग्जामिनेशन है उन्हें तो हम कवर कर ही रहे हैं, इसके साथ साथ JAIIB और DBF एग्जामिनेशन को भी कवर किया जाएगा। आगे बढ़ने के पहले मैं आपकी मुलाकात वापस सुमित सर से करा दूं ताकि आप बैंक के विषय में सुमित सर से बातचीत कर लें और DBF और JAIIB के बारे में जो भी डिस्कशन है वो मैं आपसे लगातार बना रहूंगा, करता रहूंगा। Sumit sir.
Yes sir. तो दोस्तों आज का ये सेशन आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। इस सेशन में हम लोग डिस्कस करेंगे, देखिए बैंकिंग की तैयारी तो बहुत सारे बच्चे ऑलरेडी कर रहे हैं सर, बट एक बैंकर बनने के बाद आगे प्रमोशन के लिए क्या करना होता है, कैसे आपको और ज्यादा सैलरी मिल सकती है, कैसे आपको ग्रोथ मिल सकती है, इसके बारे में डिटेल में आज के सेशन में हम लोग जानने वाले हैं। सबसे पहले आप लोगों को बता दें कि यहाँ पर बैंकिंग वाला आप लोगों के लिए बैंक एंड JAIIB DBF का महापेक का सब्सक्रिप्शन वन ईयर लेकर आया है, जिसमें आप लोगों को बैंकिंग के सारे एग्जामिनेशन की तैयारी तो कराई ही जाएगी, साथ में JAIIB और DBF की तैयारी भी हो जाएगी। अच्छा सर, JAIIB और DBF की तैयारी कैसे होगी, हम लोगों को क्या एडवांटेज मिलेगा, इसके बारे में डिटेल में आशीष सर अभी आपको बताने वाले हैं। बट उसके पहले जान लेते हैं कि इस महापेक वन ईयर सब्सक्रिप्शन में आप लोगों को कौन-कौन से एग्जामिनेशन की तैयारी करने को मिलने वाली है। सबसे पहले बात की जाए तो IBPS, RRB, PO clerk की तैयारी आपकी पूरी हो जाएगी। IBPS PO, IBPS clerk, SBI PO, SBI clerk, RBI assistant, RBI grade B, IBPS SO, SBI SO, LIC insurance, UIIC, UCO, FCI और जितने भी बैंकिंग सेक्टर और इंश्योरेंस सेक्टर के एग्जाम्स होते हैं, सारे एग्जामिनेशन की तैयारी इस महापेक में आपको कराई जाएगी। इसके साथ में आप लोगों को यहाँ पर JAIIB और DBF की क्लासेस भी मिलने वाली है इस वन ईयर महापेक के सब्सक्रिप्शन में। अब देखिए JAIIB और DBF कैसे आप लोगों के काम आएगा, इसका एडवांटेज क्या होता है, आशीष सर अभी आपको डिटेल में बताएंगे, ध्यान से सुनना। और अभी से आप दोनों की तैयारी करेंगे तो आपको कितना ज्यादा फायदा मिलेगा। Over to you Ashish sir.
Sure sir, sure. जैसा सुमित सर ने आपको बताया कि ये जो महापैक है ये कंबाइंड महापैक होने वाला है। इसका मतलब ये है कि इसमें सारे बैंकिंग एग्जामिनेशन कवर हो रहे हैं, सारे के सारे बैंकिंग एग्जामिनेशन जो आईबीपीएस कंडक्ट कर रहा है, इसके अलावा जो बैंकिंग एग्जामिनेशन है, इसके अलावा जो इंश्योरेंस के एग्जामिनेशन है, आरबीआई ग्रेड बी, वो तो कवर होंगे ही होंगे। इस बैच में जो एक्स्ट्रा आपको बैच मिलने वाला है, जो एक्स्ट्रा चीज आपको मिलने वाली है, वो DBF और JAIIB एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन भी आपको इसी सिंगल बैच में मिलने वाला है। क्या है ये JAIIB और DBF, इसको पहले समझ लेते हैं। जैसे मैंने आपसे कहा कि जब भी आप प्रिपरेशन करते हैं तो कंडीशन दो होती है। अगर आप बैंकिंग की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो दो कंडीशन है। अगर आप बैंक में सेलेक्ट होते हैं उस केस में सिलेक्शन के तुरंत बाद ही आपको बैंक पे जाते ही आईएबीएफ की मेंबरशिप लेनी होती है और उसके बाद आप JAIIB एग्जामिनेशन के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। JAIIB एग्जामिनेशन है क्या? बैंकों के पास एक अच्छा, बैंकों का एक तरीका यह है कि अगर आप अपनी सैलरी इंक्रीमेंट चाहते हैं तो कुछ एग्जामिनेशन है जिन्हें आप क्वालिफाई करके ये सैलरी इंक्रीमेंट ले सकते हैं और ये एग्जामिनेशन JAIIB और CAIIB के नाम से होते हैं। दो एग्जामिनेशन है, दोनों एग्जामिनेशन अलग अलग है और ये दोनों एग्जामिनेशन साल में दो बार होते हैं। JAIIB और DBF एग्जामिनेशन भी साल में दो बार कंडक्ट किया जाता है, एक मई जून में और एक अक्टूबर नवंबर में।
आपको JAIIB पहले क्वालिफाई करना होता है, यानी अगर आप बैंक में सेलेक्ट होते हैं और आप एक बैंकर बनते हैं तो आप JAIIB के लिए एलिजिबल होते हैं। JAIIB अगर आप क्वालिफाई करते हैं तो आपको आपकी सैलरी में एक इंक्रीमेंट मिलता है। ये एग्जामिनेशन की एलिजिबिलिटी आपको बैंक में ज्वाइन करते ही मिल जाती है। आप उसके बाद जो भी JAIIB एग्जामिनेशन आपका निकट है वो आप देके इस एलिजिबिलिटी, आप ये एग्जामिनेशन क्वालिफाई करके एक इंक्रीमेंट ले सकते हैं। JAIIB क्वालिफाई करने के बाद आप CAIIB के लिए एलिजिबल होते हैं, जहां पर आपको दो इंक्रीमेंट मिलता है। अब ये जो इंक्रीमेंट है, अगर आप इनिशियली इस इंक्रीमेंट को ले लेते हैं और रिटायरमेंट की एज तक अगर मैं इस पूरे इंक्रीमेंट को कैलकुलेट करूं तो ये बहुत बड़ा डिफरेंस आता है आपकी टोटल सैलरी में। ये 60 से 70 लाख का डिफरेंस होगा अगर आप सिंगल इंक्रीमेंट लेते हैं तो। तो आप ये सोचोगे सर ये तो बैंकर्स के लिए, अगर हम बैंक में सेलेक्ट होते हैं तब हम JAIIB देंगे। नॉन बैंकर्स के लिए भी सेम एग्जामिनेशन है DBF के नाम से, यानी JAIIB और DBF दोनों ही एग्जामिनेशन सिमिलर एग्जामिनेशन है, सेम सिलेबस पर होते हैं, सेम एग्जामिनेशन पैटर्न पर होते हैं और सेम डे ही होते हैं। दोनों एग्जामिनेशन में डिफरेंस बस इतना है कि बैंकर्स के लिए, यानी जो ऑलरेडी बैंक में सिलेक्टेड हैं या जो IABF के मेंबर हैं, IABF वो रेगुलेटिंग बॉडी है जो इस एग्जाम को कंडक्ट करती है, जो ऑलरेडी बैंकर हैं, जो बैंक में सेलेक्ट हैं, वो यही एग्जामिनेशन JAIIB यानी junior associate of Indian institute of banker के नाम से देते हैं। और जो अभी बैंक में नहीं गए हैं या जिनका बैंक का रिजल्ट आ चुका है लेकिन उन्होंने अभी ज्वाइन नहीं किया है या अभी वो उन्होंने प्रिपरेशन अपनी शुरू की है, तो उनके लिए सेम एग्जामिनेशन DBF यानी diploma in banking and finance के नाम से होता है। दोनों सिमिलर एग्जामिनेशन है। अगर आप बैंक में जाने के पहले ही DBF क्वालिफाई करते हैं तो क्या बेनिफिट्स आपको मिलने वाला है? बेनिफिट आपको ये मिलेगा कि अगर आप बैंक में सेलेक्ट होते हैं उस कंडीशन में आपको JAIIB देने की जरूरत नहीं होगी, आपका DBF एग्जामिनेशन ही JAIIB के इक्विवेलेंट हो जाता है। बैंक में सेलेक्ट होने के बाद आप अपना JAIIB सर्टिफिकेशन सरेंडर करते हैं, अपना DBF एग्जामिनेशन का सर्टिफिकेशन आप सरेंडर करते हैं और आपको JAIIB का सर्टिफिकेशन दे दिया जाता है और आपकी सैलरी इंक्रीमेंट उसी दिन से शुरू हो जाती है। यानी सैलरी इंक्रीमेंट के लिए DBF क्वालिफाई होने के बाद आपको दोबारा JAIIB देने की जरूरत नहीं होती है। दोनों ही एग्जामिनेशन सेम जो है रेगुलेटिंग बॉडी कंडक्ट करती है, जिसको हम IABF के नाम से जानते हैं। तो आप क्या दोनों की प्रिपरेशन एक साथ कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, जबकि सबसे ज्यादा जरूरी आपकी, आपके लिए दोनों की प्रिपरेशन साथ में ही करना है। अगर आप बैंक में सेलेक्ट होते हैं तो आपको JAIIB नहीं देना होगा, ये बेनिफिट है, आपको दो बार परिश्रम नहीं करना, दो बार कोई मेहनत नहीं करनी है। और अगर आप बैंक में किसी वजह से सेलेक्ट नहीं हो पाए या आपका वेटिंग लिस्ट में है, ऐसे केस में अगर आप DBF ऑलरेडी क्वालिफाइंग है तो भी आपको दोबारा JAIIB देने की जरूरत नहीं होती। अब अगर आप प्राइवेट बैंक में जाते हैं तो क्या लाभ मिलता है? प्राइवेट बैंक में सैलरी इंक्रीमेंट तो नहीं मिलता, लेकिन प्राइवेट बैंक में आपको पूरे करियर में इसका ज्यादा प्रेफरेंस दिया जाता है, क्योंकि ये JAIIB के इक्विवेलेंट माना जाता है और इसको IIB ने भी अपने प्रेफरेंस लिस्ट में रखा हुआ है। जब भी आप एग्जामिनेशन क्वालिफाई करते हैं, IABF की वेबसाइट पर आपका रिजल्ट हमेशा शो होता रहता है। तो प्राइवेट बैंकिंग सेक्टर में या आप NBFC में जा रहे हैं या किसी और फाइनेंशियल सेक्टर में अगर आप जॉब करने के लिए जा रहे हैं तो आपको इंटरव्यू से लेके आपकी पूरी करियर में ग्रोथ में इसको हमेशा प्रेफरेंस दी जाती है। तो DBF नॉन बैंकर्स के लिए उतना ही जरूरी है जितना JAIIB एग्जामिनेशन बैंकर्स के लिए जरूरी होता है। तो इस बैच में सबसे अच्छी बात यह है कि हम आपकी बैंक की प्रिपरेशन तो करा ही रहे हैं, बैंक सारे बैंक इसमें कवर हो रहे हैं जैसा सुमित सर ने बताया, और उन बैंक की प्रिपरेशन के साथ साथ आपको JAIIB और DBF के बैच भी मिलते रहेंगे। तो ये दोनों ही बैच इस आपके इस एक साथ कवर हो रहे हैं, सारी चीजें आपको यहीं पर मिल जाएंगी।
अब ये जो बैक, बैच आपके लिए है जिसको हम JAIIB या DBF Mahapack, जिसका पूरा नाम bank and JAIIB DBF Mahapack है, इसमें आपके बैंकिंग एग्जामिनेशन की बात करें तो प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन, मेंस एग्जामिनेशन और जिन बैंक्स में या अगर प्रोबेशनरी ऑफिसर्स के लिए आप जा रहे हैं इंटरव्यू, तो इंटरव्यूज को भी कवर किया जाता है। इन तीनों के साथ साथ यानी बैंक की कंप्लीट प्रिपरेशन के साथ आपको JAIIB और DBF एग्जामिनेशन के भी सारे बैचेस आप अवेल कर सकते हैं सिंगल सब्सक्रिप्शन पर। JAIIB और DBF में कोई इंटरव्यू नहीं होता है, तो सिर्फ आपको रिटन एग्जामिनेशन ही क्वालिफाई करना होगा। सुमित सर ने आपको बताया कि बैंक के सारे एग्जामिनेशन जो आईबीपीएस कंडक्ट कर रहा है, state bank of India conduct कर रहा है, including SO, RBI grade B, insurance के एग्जामिनेशन, एफसीआई, आईडीबीआई, ये सारे के सारे कवर हो रहे हैं। साथ साथ JAIIB और DBF दोनों एग्जामिनेशन सेम है, बस दोनों का नाम अलग है बैंकर और नॉन बैंकर्स के लिए। आगे इस बैच में क्या बैच डिटेल है, इस महापैक में और क्या क्या ऑफरिंग्स हैं, मैं चाहूँगा सुमित सर आपसे जुड़े और सुमित सर ये सारी चीजें आप तक पहुंचाएँ। Sumit sir.
Yes sir, definitely. Sir मैं बस एक छोटा सा पॉइंट पूछना चाह रहा हूँ कि JAIIB का जो एग्जाम होता है और DBF का जो एग्जाम होता है, दोनों क्या सेम एग्जाम होते हैं?
सेम एग्जाम होते हैं सर, सेम पैटर्न है, सेम सिलेबस है, सेम डे होते हैं, वही एग्जाम होता है। जैसे एग्जाम्पल के लिए ले लेते हैं, सुमित सर आप बैंक में हैं और मैं एक नॉन बैंकर हूँ, हम दोनों एक ही रूम शेयर करते हैं, आप बैंकर हैं और हम दोनों एक साथ तैयारी कर रहे हैं, तो हम दोनों एक साथ एक ही एग्जामिनेशन हॉल में बैठेंगे।
हाँ,
चूँकि आप बैंकर हैं तो सेम पेपर आपको JAIIB के नाम से मिलेगा और मैं नॉन बैंकर हूं तो वही एग्जामिनेशन का पेपर मुझे DBF के नाम से मिलेगा। हम जब भी क्वालिफाई होंगे आपको JAIIB का सर्टिफिकेशन दिया जाएगा और मुझे DBF का। अगर मैं बैंक में सिलेक्ट होता हूं तो यही DBF का जो सर्टिफिकेशन है उसे मैं सरेंडर करता हूं आईएबीएफ के साथ और मुझे JAIIB के इक्विवेलेंट एक JAIIB सर्टिफिकेशन दे दिया जाता है। दोनों में कोई अंतर नहीं, बस नाम में अंतर है क्योंकि दो अलग अलग कैंडिडेट के लिए है, एक बैंकर्स के लिए दूसरा नॉन बैंकर्स के लिए है।
मतलब ये जो बच्चा बैंक में तैयार, मतलब बैंक में ऑलरेडी सिलेक्शन हो चुका है उसके लिए भी एडवांटेज है यहाँ पर, जो सिलेक्ट नहीं हुआ है उसके लिए भी यहाँ पर एडवांटेज रहेगा, दोनों की तैयार हो जाएगी।
बिल्कुल सर, दोनों बैंकर्स आते हैं। अगर कोई बैंकर ऐसा
तो बेटा अगर आप बैंक में नहीं है तो भी आप यहाँ पर इसका एडवांटेज ले सकते हैं, क्योंकि इन फ्यूचर अगर हमको बैंकर बनना है तो वहाँ प्रमोशन होगा, प्रमोशन में आपकी सैलरी, सर आपने कुछ नंबर बताया था कि कितना ज़्यादा इंक्रीमेंट हो जाता है बच्चों का JAIIB अगर क्लियर कर लेते
हम्म अगर कोई कैंडिडेट सर JAIIB, क्योंकि JAIIB की एलिजिबिलिटी जैसे ही आप बैंक में जाते हैं आपको मिल जाती है। मतलब अगर आज मैंने ज्वाइन किया है और अभी JAIIB या DBF का एग्जामिनेशन ट्वेंटी ऑफ अक्टूबर से शुरू होने वाला है, तो मेरे पास एलिजिबिलिटी है, मैं अक्टूबर का एग्जाम दे सकता हूँ। रिजल्ट उसी दिन आ जाता है, जैसे ही सर्टिफिकेशन आपको मिलता है नेक्स्ट मंथ की सैलरी से आपको ये इंक्रीमेंट मिलने लगता है। JAIIB या DBF क्वालिफाई होने के बाद, DBF में तो आप जब बैंक में जाएँगे तो वो इंक्रीमेंट मिलेगा, JAIIB क्वालिफाई होने के बाद आपको सिंगल इंक्रीमेंट मिलता है, यानी आपकी सैलरी में एक सिंगल इंक्रीमेंट ऑलरेडी ऐड हो जाएगा। ये जो इंक्रीमेंट है, अगर मैं रिटायरमेंट की एज में इस इंक्रीमेंट को, इसकी मॉनेटरी वैल्यू अगर देखूँ तो ये 60 से 70 लाख का डिफरेंस आता है, जो बहुत बड़ा डिफरेंस होता है अगर आप इनिशियली इंक्रीमेंट ले लेते हैं तो।
ये बहुत बड़ा डिफरेंस।
DBF कैंडिडेट जो बैंक में नहीं, उनके लिए फायदा मैं फिर से ये बता दूँ कि उन्हें दोबारा JAIIB देने की जरूरत नहीं होती है, यानी उनकी पहली सैलरी के साथ ही सुमित सर ये इंक्रीमेंट ऐड कर दिया जाता है।
ठीक है सर, ओके। चलिए दोस्तों अब हम लोग mahapack की डिटेल के बारे में जान लेते हैं कि इस वन ईयर सब्सक्रिप्शन में आप लोगों को क्या-क्या मिलने वाला है। तो देखिए यहाँ पर अठारह से भी ज्यादा एग्जामिनेशन को कवर किया जा रहा है। जितने भी आप लोगों का आईबीपीएस एग्जाम कंडक्ट करता है, एसबीआई कंडक्ट करता है, जितने भी बैंक और इंश्योरेंस के एग्जाम होते हैं सारे एग्जामिनेशन को कवर कर रहे हैं। फिफ्टी प्लस बैचेस आप लोगों को यहाँ पर मिल रहा है, दो हजार से भी ज्यादा लाइव क्लासेस, मतलब एक साल में मोर देन two thousand live classes आप लोगों को मिलने वाली है। साथ में मॉक टेस्ट जो है ट्वेल्व हंड्रेड प्लस, बारह सौ से भी ज्यादा मॉक टेस्ट आपको मिल जाएंगे। क्विज एंड नोट्स की बात की जाए तो वन थाउजेंड प्लस क्विज आपको मिलेगी। डाउट सपोर्ट की अगर बात की जाए बेटा तो ट्वेंटी फोर इंटू सेवन आपके डाउट यहाँ पर क्लियर कर दिए जाते हैं। तो सिलेक्शन के लिए बेटा जितनी भी इंपॉर्टेंट चीजें हैं सारी चीजें आप लोगों को इस mahapack में मिल रही है। ठीक है, आपको देखो लाइव क्लासेस तो मिलेंगे ही मिलेंगे, बट इसके पहले जो क्लासेस हो चुकी है वो रिकॉर्डेड फॉर्म में आप लोगों को यहाँ पर मिल जाते हैं। ठीक है, क्विज एंड मॉक टेस्ट आप लोगों को प्रैक्टिस के लिए मिल जाते हैं। Hand written notes and PDF भी आप लोगों को मिल जाती है। Twenty four into seven doubt support मिल जाता है। इंटरव्यू की तैयारी भी आपको इस mahapack में करा दी जाएगी, मतलब एकदम जीरो से लेकर फाइनल सिलेक्शन तक की तैयारी आपको इस mahapack से मिल जाएगी। ठीक है, एग्जामिनेशन के बारे में
तो मैं सर सिर्फ फाइनल सिलेक्शन नहीं बल्कि बैंक में जाने के बाद भी हम लगातार बने रहेंगे साथ में,
यस यस यस, मतलब सिलेक्शन तो ठीक है, सिलेक्शन के बाद प्रमोशन की भी तैयारी आपकी यहाँ पर कराई जा रही है, ग्रोथ की तैयारी भी आपकी हो जाएगी।
प्रमोशन की भी तैयारी। बिल्कुल सर, बिल्कुल।
तो बैंकिंग में तो हम लोग सिलेक्शन तक की बात करते हैं, बट आशीष सर ने जो बताया सिलेक्शन के बाद भी आपको कैसे आगे ये वहां पे काम कर देने वाला है वो भी आप लोगों को यहाँ पर मिल जाएगा। ठीक है, इसके बाद आप लोगों से बात की जाए तो देखो न्यू पैटर्न, बैंकिंग में पैटर्न थोड़ा चेंज होता है, तो न्यू पैटर्न एग्जामिनेशन के अकॉर्डिंग सिलेबस आप लोगों का कवर कराया जाएगा। ठीक है, अपकमिंग बैंक और इंश्योरेंस एग्जाम के साथ JAIIB और DBF की तैयारी भी आपकी अभी से कंप्लीट हो जाएगी। वन थाउजेंड प्लस क्विज मिल जाएगा। अच्छा, यहाँ पर लैंग्वेज की बात कर ली जाए तो इंग्लिश लैंग्वेज आएगा, मतलब हिंदी और इंग्लिश के कॉम्बिनेशन के साथ आप लोगों को यहाँ पर पूरा कंप्लीट पढ़ाया जाएगा। कंप्लीट प्लानर, कोई भी बैच स्टार्ट होता है उसका कंप्लीट प्लानर आप लोगों को pw ऐप पर पहले ही मिल जाएगा। उस प्लानर के अकॉर्डिंग ही आप लोगों की क्लासेस होती है। स्टार्टिंग डेट जो भी रहेगा mahapack का, आपको एक बार मैं, अ, वेबसाइट पे भी बेटा दिखा दूंगा किस तरीके से आप लोगों को एनरोल करना है। And duration of lecture sixty to ninety minute, minimum sixty minute और मैक्सिमम नाइंटी मिनट तक के लेक्चर यहाँ पर आपके होते हैं। ठीक है, तो ये सारी चीजें आप लोगों को पता ही है। एक बार आप लोगों को मैं ऐप पर दिखा देता हूँ आप एनरोल कैसे कर सकते हैं अगर आप इसमें एनरोल करना चाहते हैं। देखिए सबसे पहले आप लोगों को pw वेबसाइट पर जाना है, ठीक है, और pw की वेबसाइट पर चले गए, ठीक, वहां पर आपको ऑल कोर्सेज में कोर्सेज कैटेगरी सिलेक्ट करनी रहेगी। गवर्नमेंट एग्जाम, यहाँ पर आपको बैंकिंग टिक कर देना है। बैंकिंग कैटेगरी में जैसे ही आप लोग आ जाएंगे यहाँ पर आप लोगों को मिल जाएगा bank and JAIIB DBF Mahapack one year subscription. इस सब्सक्रिप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही हम लोग यहाँ पर क्लिक करते हैं बेटा, यहाँ पर आप लोगों को इसका पूरा कंप्लीट डिटेल मिल जाएगा। बाय नो पर क्लिक करते हैं, ठीक है, हाँ जी, हम्म, लॉगिन मांग रहा है, ठीक है, आप एक बार लॉगिन मांगिएगा तो लॉगिन कर देना। यहाँ पर आपको देखो दिख जाएगा स्टार्ट डेट जो थर्टीन ऑफ जुलाई, तेरह जुलाई से स्टार्ट हो रहा है, और इसकी जो वैलिडिटी रहेगी थर्टी फर्स्ट जुलाई 2025 तक की वैलिडिटी इस bank and JAIIB DBF Mahapack की होने वाली है। आप यहाँ पर रजिस्टर करके पूरा डिटेल में देख सकते हैं, जो भी चीजें इस सेशन में आपको बताई गई है वो पूरा डिटेल में आप लोगों को वहां पर मिल जाएगा, ठीक है। इसके बाद बात कर लेते हैं बेटा, ये सारी चीजें तो आप लोगों को पूरी क्लियर हो ही गई है, ठीक। फैकल्टीज की बात कर लेते हैं सर, कौन-कौन फैकल्टी हम लोगों को इस महापैक के अंदर पढ़ाने वाली है, ठीक है। तो बैंकिंग की फैकल्टीज की बात की जाए तो भास्कर सर आपको करंट अफेयर पढ़ाने वाले हैं, मयंक सर क्वांट पढ़ाने वाले हैं, अर्पित सर रीजनिंग के लिए रहेंगे, अभिषेक सर कंप्यूटर के लिए आपको गाइड करेंगे, आंचल मैम इंग्लिश के लिए रहेंगे, सचिन सर रीजनिंग के लिए रहेंगे, सुमित सर क्वांट के लिए रहेंगे। सारे एक्सपर्ट फैकल्टीज बैंकिंग के आप लोगों को इस महापैक में मिलने वाले हैं। इसके बाद बात की जाए तो सुष्मिता मैम करंट अफेयर के लिए, आशीष सर आई आईएफएस के लिए, अरविंद सर पीपीबी के लिए, एंड भास्कर सर यहाँ पर जनरल अवेयरनेस आरबीडब्ल्यूएम पढ़ाएंगे और मयूरी मैम आपको एएफएम पढ़ाएंगे। अब ये आई क्या होता है, आईएफएस क्या होता है, इसके बारे में डिटेल में आपको आशीष सर बता देंगे। सर इसके बारे में थोड़ा सा बच्चों को गाइड कर देंगे, कौन कौन से सब्जेक्ट होते हैं और क्या इंपॉर्टेंस है इसका।
श्योर सर, श्योर। मैं फिर से एक बार, अ, कुछ क्वेश्चंस ले लेते हैं आगे बढ़ने के पहले। देखिए गीता रानी कह रही है सर ये पेड बैच होगा वाईटी पे। देखिए पेड बैच होगा और ये महापैक आपके लिए है। मैं सारी चीजें आपको वापस एक बार जल्दी से बता दूं। इस महापैक में आपकी जो बैंकिंग एग्जामिनेशन की आप प्रिपरेशन करते हैं बैंक में सिलेक्शन के लिए, वो सारे एग्जाम कवर हो रहे हैं, वो सारी चीजें आपको मिलेंगी। इसके अलावा जैसे ही आप बैंक में सेलेक्ट होते हैं आपको JAIIB एग्जामिनेशन देना होता है अपने सैलरी इंक्रीमेंट के लिए, तो उस JAIIB एग्जामिनेशन के लिए भी आपको इसी सिंगल सब्सक्रिप्शन में, इसी महापैक में आपको बैचेस मिल जाएंगे। अगर आप JAIIB नहीं देना चाहते हैं, आप DBF देते हैं, यानी अगर आप नॉन बैंकर हैं तो वही सारी चीजें, वही सारी सुविधाएं आपको मिलती हैं, JAIIB के इक्विवेलेंट होता है। DBF एग्जामिनेशन भी इसी बैच में कवर हो रहा है। अब अभी, अ, सुमित सर ने आपसे बैंकर्स की जितनी भी फैकल्टीज हैं उन सबसे, सबके बारे में आपसे बातचीत कर ली। अब आते हैं JAIIB और DBF एग्जामिनेशन में क्या-क्या चीजें आपको कैसे मिलने वाली, कौन सी फैकल्टी आपके साथ कौन सा सब्जेक्ट डील करने वाले हैं। JAIIB में कुल चार पेपर्स होते हैं, चार एग्जामिनेशन होते हैं, चारों कंपलसरी पेपर होते हैं। सबसे पहला जो पेपर आपका होगा वो Indian economy Indian financial system का होता है। Indian economy Indian financial system का कुछ हिस्सा आप अपनी बैंकिंग की प्रिपरेशन के दौरान जब आप, अ, अ, अपना, अ, जनरल अवेयरनेस पढ़ते हैं वहां पर कुछ चीजें आप इसको देखते सुनते हैं, तो बहुत सारी चीजें आपको यहाँ पर मिल जाएंगी ऑलरेडी, जिसके साथ मैं आपके साथ डील करूंगा ये subject Indian economy Indian financial system पर मेरी आपसे बातचीत होती है और वो पहला पेपर होता है JAIIB के लिए। बीस अक्टूबर को आपका ये पेपर भी पड़ा है। मैंने आपको पहले बताया कि एग्जामिनेशन साल में दो बार होते हैं, मई जून और अक्टूबर नवंबर में। तो अक्टूबर वाला एग्जामिनेशन भाई आप दे सकते हैं, इसीलिए समय रहते ही बैच शुरू किया गया ताकि आप एग्जामिनेशन के काफी पहले ही बैच कवर भी कर लें, इसको ठीक तरीके से कंप्लीट भी कर लें और आपके पास इतना बफर टाइम हो ताकि आप मॉक टेस्ट और क्वेश्चंस पर ठीक से प्रैक्टिस भी कर पाए। जो सेकंड पेपर आपको मिलता है वो होगा आपके लिए अरविंद पांडे सर का पीपीबी, इसको कहते हैं principle and practices of banking.
ये सेकंड पेपर होगा जो अरविंद पांडे सर आपके साथ डील करेंगे। थर्ड पेपर मयूरी मैम आपके साथ डील करने वाली हैं, अकाउंटिंग एंड फाइनेंशियल मैनेजमेंट, ये थर्ड पेपर होता है। मयूरी मैम के पास एक लंबा एक्सपीरियंस है, चार्टेड अकाउंटेंट है, 2007 से चार्टेड अकाउंटेंट है, तो बहुत गहरी पकड़ है, बहुत अच्छी पकड़ है मैम की इस सब्जेक्ट में। मैम डील करेंगी आपके साथ थर्ड पेपर आपका एएफएम। और लास्ट पेपर होता है आपके JAIIB और DBF एग्जामिनेशन के लिए RBWM, retail banking and wealth management इस पेपर को कहते हैं। ये फोर्थ पेपर होगा। भास्कर सर के साथ आप ये सब्जेक्ट पढ़ने वाले हैं, तो भास्कर सर आपको बैंकिंग में जनरल अवेयरनेस के साथ भी मिलेंगे और आरबीडब्ल्यूएम के साथ भी मिलेंगे। आरबीडब्ल्यूएम में कुछ करंट अफेयर्स के भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, पीपीबी के भी कुछ करंट अफेयर्स के क्वेश्चन होंगे। तो जो भी करंट अफेयर्स वाला पोर्शन होगा आपके JAIIB या DBF एग्जामिनेशन में, उसे भास्कर सर अपने आरबीडब्ल्यूएम के साथ कवर करने वाले हैं। ये वो चार पेपर हैं जो आप अपने JAIIB और DBF एग्जामिनेशन के लिए देते हैं। मैं फिर से बता दूं, Indian economy, Indian financial system मेरे साथ आप कवर करेंगे, पीपीबी है, आरबीडब्ल्यूएम है और एएफएम है, ये चार पेपर आप कवर करते हैं। अब कई बार ये सवाल आता है सुमित सर, बैंकर से पूछते हैं कि क्या मैं ये प्रिपरेशन बैंक की प्रिपरेशन के साथ कर सकता हूं? तो बिल्कुल आराम से किया जा सकता है, क्योंकि देखिए होता क्या है कि बैंक का जो कैलेंडर है वो थोड़े दिनों के लिए गैप होता है बैंक के कैलेंडर में। अभी तो आपका बैंक का एग्जामिनेशन कैलेंडर आ चुका है, एग्जामिनेशन आपके शुरू हो चुके हैं। अगर आप इस बैच में होते, चूंकि इसकी जो वैलिडिटी होगी वो पूरे एक साल की होगी, यानी आप अक्टूबर का भी JAIIB और DBF एग्जामिनेशन कवर कर सकते हैं इसी बैच से, और मई जून का जो एग्जामिनेशन होगा, जैसा सुमित सर ने अभी बताया कि आपको नेक्स्ट जुलाई तक इस बैच की वैलिडिटी मिलने वाली है, लाइव क्लासेस भी मिलेंगी, रिकॉर्डेड क्लासेस भी मिलेंगी, आपको सारी सुविधाएं आपको मिलेंगी। तो आप नेक्स्ट JAIIB DBF भी कवर कर सकते हैं। तो जब बैंक का कैलेंडर ऑफ रहता है, और बहुत आसान सा सिलेबस होता है, ऐसा नहीं कोई बहुत मुश्किल है। बहुत सारे बैंकर्स ऐसे हैं, अभी जब, अ, JAIIB का एग्जामिनेशन बीता है जून में, तो बहुत सारे ऐसे बैंकर्स थे जिन्होंने सिर्फ हमारी मैराथन क्लासेस से ही इस पेपर को क्वालिफाई किया। तो बहुत ईजिली कर सकते हैं आप, और इसको करना भी चाहिए क्योंकि आपको बैंक में जाने के बाद इंक्रीमेंट के लिए JAIIB देना ही देना है, तो वो आपको इसी बैच में मिल जाएगा। और अगर आप बैंक में अभी नहीं जा रहे हैं या आप वेटिंग लिस्ट में हैं तो भी आप DBF दे सकते हैं, जो JAIIB के इक्विवेलेंट ही होगा। तो ये सारे टीचर्स हैं JAIIB और बैंकर बैंकिंग के एग्जामिनेशन के लिए, जो आपके बैंकिंग एग्जामिनेशन का कंप्लीट सिलेबस और JAIIB का कंप्लीट सिलेबस आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं। अब मैं कुछ एफएक्यूज ले लेता हूं सुमित सर, जो बहुत सारे कैंडिडेट पूछना चाह रहे हैं। इसके अलावा अभी हम और सुमित सर आपके साथ जुड़े हुए हैं, आप हमसे कमेंट बॉक्स में भी कोई क्वेश्चन पूछ सकते हैं, मैं आपके साथ बना हुआ हूं लगातार, आपके साथ सुमित सर भी हैं, सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको मिल जाएंगे।
बेटा जिसके जो भी सवाल है आशीष सर यहाँ पर है, वो प्रॉपर तरीके से आपको गाइड कर देंगे, बता देंगे सारे क्वेश्चंस का आंसर। आपको जो भी डाउट होता है, क्वेश्चन होता है, यहाँ पर पूछ सकते हैं। ये सर कंटिन्यू कीजिए आप।
हाँ, तो किसको ये बैच ज्वाइन करना चाहिए? एक तो ये बैच उनके लिए है जो बैंकिंग की प्रिपरेशन कर रहे हैं, मोस्ट फेवरेट एग्जामिनेशन है आजकल कैंडिडेट का सुमित सर बैंकिंग। तो जितने भी बैंकिंग के कैंडिडेट हैं, जो आपके रेगुलर बैंकिंग एग्जामिनेशन होता है, वो आईबीपीएस जिन एग्जामिनेशन को कंडक्ट कर रहा हो, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है या इंश्योरेंस के एग्जाम है या रेगुलेटरी बॉडीज में reserve bank of India grade B भी आपको यहाँ पर मिल रहा है, वो सारे कैंडिडेट जो बैंकिंग की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। और ऐसे सारे कैंडिडेट जो बैंक में है और JAIIB की प्रिपरेशन कर रहे हैं अपने सैलरी इंक्रीमेंट के लिए, उनके लिए भी ये बैच है। और ऐसे सारे कैंडिडेट जो अभी बैंक में नहीं है, जो DBF देना चाहते हैं, diploma in banking and finance, जो JAIIB के ही इक्विवेलेंट होगा, वो भी इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। JAIIB क्या है और DBF क्या है ये पीछे मैंने आपको बताया।
JAIIB और DBF दोनों सिमिलर एग्जामिनेशन होता है, एक ही एग्जाम है, एक ही सिलेबस है, एक ही पेपर होता है। JAIIB उनके लिए है जो ऑलरेडी बैंक में आ चुके हैं, आईएबीएफ के मेंबर हैं, वो अपनी सैलरी इंक्रीमेंट के लिए साल में से दो बार देते हैं। अगर आप बैंक में नहीं हैं, आने वाले दिनों में आप बैंक में आएंगे या आना चाहते हैं तो आप यही एग्जामिनेशन DBF के नाम से देते हैं। अगर आप बैंक में सिलेक्ट होते हैं तो आपको दोबारा JAIIB देने की जरूरत नहीं होती, वो इक्विवेलेंट होता है, आपकी सैलरी इंक्रीमेंट हो जाती है। और अगर आप प्राइवेट बैंक में या एनबीएफसीज में या फाइनेंशियल सेक्टर में काम करते हैं आगे, तो आपके इंटरव्यू से लेकर आपके पूरे करियर में इसका बहुत बेनिफिट आपको मिलने वाला है। DBF एग्जामिनेशन अगर आप क्वालिफाई होते हैं, DBF का सर्टिफिकेशन अगर आपके पास है तो, तो DBF और JAIIB दोनों पर मुझे उम्मीद है कि आपको सारी चीजें क्लियर समझ में आ गई होंगी। अपीयर JAIIB एग्जामिनेशन में वो होते हैं जो आईएबीएफ के मेंबर हैं, यानी जो ऑलरेडी बैंक में है, और DBF एग्जामिनेशन में वो अपीयर होते हैं जो नॉन बैंकर्स हैं, यानी आईएबीएफ के मेंबर नहीं है। अच्छा, एक बात मैं और ये क्लियर कर दूं कि जब भी आप JAIIB देते हैं, यानी अगर आप बैंकर हैं तो पहले आपको आईएबीएफ की मेंबरशिप लेनी होती है, फिर आप JAIIB एग्जामिनेशन देते हैं। DBF के लिए ऐसा नहीं है, आप सीधे DBF का एग्जाम दे सकते हैं। और एक और अच्छी बात है, अगर आप एक बार इनरोल करते हैं DBF एग्जामिनेशन के लिए तो आपको कुल तीन साल का टाइम मिलता है, यानी ये चार पेपर आप तीन साल या पांच अटेम्प्ट में क्लियर कर सकते हैं। जो भी पहले खत्म हो जाता है तो आपकी एलिजिबिलिटी वहां पर दोबारा आपको री रजिस्ट्रेशन करना होता है, लेकिन आपको कुल थ्री इयर्स मिलते हैं, यानी तीन साल में या पांच अटेम्प्ट में आप ये चार पेपर क्लियर कर सकते हैं, आप एलिजिबल माने जाएंगे, क्वालिफाइड माने जाएंगे। ये mahapack आपके लिए पेड बैच होगा, क्लियर है? तो पेड बैच है इसलिए आपको pw ऐप पर मिलने वाला है। इसके अलावा जो आप एक्सेस कर सकते हैं, तो जब भी आप इस बैच को ज्वाइन करते हैं, चूंकि वन ईयर की वैलिडिटी के साथ ये बैच है, तो पूरे वन ईयर आप इसको एक्सेस कर सकते हैं। वैलिडिटी जिस दिन आप रजिस्ट्रेशन करते हैं या इस बैच में सब्सक्राइब करते हैं, आपकी वैलिडिटी उसी दिन से शुरू हो जाती है। क्लासेस आपको मिलने वाली हैं हमारे pw ऐप पर। तो गीता रानी ने जैसे सवाल पूछा था, ये वाईटी पर या यूट्यूब पर चलने वाली क्लास नहीं होगी, ये आपको मिलेगी हमारे pw ऐप पर। pw ऐप पर ये क्लासेस देख सकते हैं। लेक्चर नोट्स क्या आपको मिलेंगे, तो बिल्कुल आप क्लासरूम सेक्शन में जाएंगे, आपको लेक्चर नोट्स भी मिलेंगे, और ये JAIIB DBF के लिए भी आपको लेक्चर नोट्स वहां पर मिलते रहेंगे। लैंग्वेज क्या होगी क्लास नोट्स के, सुमित सर ने क्लास की जो भाषा बताई वो हिंदी और इंग्लिश, बिल्कुल जैसे हम और सुमित सर आपसे बातचीत कर रहे हैं तो बिल्कुल वैसे ही आपकी क्लासेस चलने वाली। इंग्लिश लैंग्वेज में हिंदी और अंग्रेजी का मिक्स होगा। क्लास नोट्स आपको हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं में मिलेंगी, और सुमित सर ने फोन नंबर लिखा हुआ है, और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं। अगर आपको कोई भी और इसके अलावा क्वेरी हो, क्वेरी का मतलब है आपको बैच के सब्सक्रिप्शन से लेके या क्लासेस को लेकर इसके अलावा भी कोई क्वेरी है तो आप इन नंबर पर फोन करके आप उन क्वेरी को अपने रिजॉल्व करवा सकते हैं। क्या इस बैच के बाद आपको कुछ रिफंड होगा? देखिए, जब भी आपका बैच शुरू होता है, मैं हमेशा कहता हूँ कि बैच ऐसे अचानक नहीं शुरू हो जाता। बैच के पहले हम बहुत सारी चीजें प्लान करते हैं। सुमित सर ने जैसे आपसे कहा कि बैंक का पैटर्न चेंज होता रहता है, तो टीचर्स उस पर बैठते हैं, नए पैटर्न के अकॉर्डिंग वापस क्लासेस आपकी डिजाइन की जाती हैं, मॉक टेस्ट आपके डिजाइन होते हैं। JAIIB और DBF का जो पैटर्न है वो भी 2023 में ही चेंज हुआ है। अभी JAIIB का एग्जामिनेशन निकला है जून में, तो उसमें जो चेंजेस हमें देखने को मिले हैं, जो हमारी फाइंडिंग्स रही हैं, वो सब कुछ पहले बैठ के तय होता है, फिर आपका बैच शुरू किया जाता है। तो जिस दिन बैच आपको मिल रहा है, वास्तव में उसके काफी पहले हमारी टीम उस बैच के लिए लग जाती है। तो उसमें काफी चीजें हमारी लगती हैं, हमारा बहुत जो है मॉनेटरी सोर्सेज भी हम उसमें लगाते हैं, तो ये रिफंडेबल नहीं होगा। और बहुत छोटा टिकट साइज है, अगर आप इसका टिकट साइज देखेंगे तो मैं आपको टिकट साइज भी बता दूं, ये बैच आपको मिलने वाला पूरी वन ईयर के वैलिडिटी के साथ। ये बैच आपको बहुत छोटे टिकट साइज में मिल जाएगा और ये सिर्फ आपको मिलने वाला है चार हजार चार सौ उनचास रुपए में ही आपको ये मिल जाएगा, जिसकी एक्चुअल प्राइस है लगभग बीस हजार, उससे काफी कम में आपको मिल रहा है चार हजार चार सौ उनचास में, यानी four thousand four hundred and forty nine में वन ईयर की वैलिडिटी, जिसमें आप सारे बैंक एग्जामिनेशन को कवर करेंगे, preliminary examination, mains examination, interview और साथ साथ JAIIB और DBF एग्जामिनेशन भी। यानी सिंगल सब्सक्रिप्शन पर आपको ये वन स्टॉप सोल्यूशन है, वहां पर सारी चीजें मिल जाएंगी सिर्फ four thousand four hundred and forty nine rupees में। तो बहुत छोटा टिकट साइज है, मुझे लगता नहीं कि इसमें कोई दिक्कत होने वाली है, इसीलिए बहुत Affordable प्राइस पर आपको ये सारी चीजें अवेलेबल आपको होंगी, आप अवेल कर सकते हैं इन्हें हमारे pw ऐप से। ये बैच आप pw ऐप से और हमारी वेबसाइट दोनों जगह से ही ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा आपको बैंकिंग एग्जामिनेशन के लिए हमारी तरफ से बहुत अच्छी बुक्स डिजाइन की गई हैं, उनके विषय में सुमित सर आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं। सुमित सर।
यस सर, आगे बढ़ने से पहले सर एक छोटा सा सवाल है, जैसे JAIIB और DBF का बच्चा अगर तैयारी करता है वहाँ मैथ्स सब्जेक्ट तो नहीं होता है ना?
हाँ बिल्कुल।
मतलब हमारे बच्चे में, हाँ, तो बेटा ये एक अच्छी खबर है कि वहां पर आप लोगों को मैथ्स नहीं पढ़ना होता है।
नहीं सर, मैथ्स बिल्कुल नहीं होता, बस थोड़ा सा कहीं कहीं सर, अब जैसे एएफएम का जो पेपर है, चूंकि वो फाइनेंशियल मैनेजमेंट का है, तो बहुत नॉर्मल सी कैलकुलेशन होती है, बाकी मैथ्स का पेपर आपको बिल्कुल नहीं देना है, कोई जरूरत नहीं मैथ्स पढ़ने की इसके।
सिलेबस,
हाँ, लेकिन आपको सुमित सर के साथ मुलाकात करके, बाकी टीचर्स के साथ मुलाकात करके बैंकिंग के लिए मैथ पढ़ना होगा। और जो नॉर्मल से मैं सर क्वेश्चंस बता रहा हूँ एएफएम के लिए, जो कैंडिडेट बैंकिंग की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए वो कहते हैं ना, वो गोलू टाइप का क्वेश्चन होगा, चिंटू टाइप का, कोई दिक्कत नहीं होने वाली।
हाँ, ओके ओके,
तो मैथ्स का बिल्कुल पेपर नहीं होता।
तो <laughs> अच्छी बात यह है कि आगे आप लोगों को मैथ्स नहीं पढ़ना होगा DBF और JAIIB में। बट हाँ, प्रमोशन और ग्रोथ के लिए बहुत अच्छी चीज है बेटा, है ना। बहुत से बच्चों को नहीं पता होता है और यही एक रीजन है इस mahapack को लॉन्च करने का रीजन ही यही है। बहुत से बच्चे JAIIB और DBF के बारे में नहीं जानते हैं, ताकि उनको पता चल जाए, अभी से वो तैयारी करे, ताकि जल्द से जल्द वो प्रमोशन ले सके, अपनी ग्रोथ ले सके, ज्यादा से ज्यादा वो सैलरी अर्न कर सके। अच्छा, इसके अलावा बेटा अगर आपके दिमाग में कोई भी डाउट आता है, कोई भी क्वेरी आता है, तो आप ये नंबर पे कॉल कर सकते हैं या फिर इस नंबर पर कॉल करके भी आप अपनी क्वेरी को सॉल्व करवा सकते हैं, seven four two eight three nine eight seven five six. ठीक है, जो भी बच्चे एनरोल करना चाहता है, जो भी डाउट है, जो भी क्वेरी है, इसके लिए आप यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं, आपके डाउट को सॉल्व कर दिया जाएगा। इसके अलावा द्रोणा बैंकिंग का बुक सेट, ठीक है, आप सभी के लिए लॉन्च किया गया है, जिसमें आप लोगों को रीजनिंग एबिलिटी, इंग्लिश लैंग्वेज और क्वांटिटिव एप्टीट्यूड के बुक सेट मिल जाते हैं। ठीक है, इसके अंदर आपको डिटेल थ्योरी मिलेगी, थ्योरी तो मिल ही जाएगी सर, फिर सॉल्व करने के लिए एग्जाम्पल मिल जाएंगे, प्रॉब्लम सॉल्विंग टेक्निक किस तरीके से सवाल को आप लोगों को करना है, क्या अप्रोच होना चाहिए, topic wise exercise, topic wise आपको एक्सरसाइज भी मिल जाता है इस किताब में, एंड प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी आपको मिल जाएंगे। मतलब जितनी भी चीजें आप लोगों को चाहिए होती है।
है ना, आपकी तैयारी के लिए सारी चीजें आपको द्रोणा बुक सेट में मिल रही है। और ये केवल और केवल आप लोगों को मिल जाएगा वन टू डबल नाइन पर। ये PW ऐप स्टोर पे भी मिल जाएगा या फिर अमेजन या फ्लिपकार्ट से भी आप ऑर्डर कर सकते हैं, आप जैसे चाहे वैसे ऑर्डर कर सकते हैं। बट इस बुक में आपको टोटल छह बुक सेट मिलेंगे, रीजनिंग के दो, इंग्लिश के दो, क्वांट के दो। क्वांट में आपको अर्थमेटिक और डीआई दोनों का मिल जाएगा। उसी तरीके से रीजनिंग में भी दो बुक सेट मिल जाएंगे, रीजनिंग में भी मिल जाएंगे। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी आपको मिलता है, थ्योरी भी मिलता है, प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच भी मिल जाती है और प्रैक्टिस के लिए कंटेंट भी मिल जाता है। सारी चीजें आपको जो बच्चे किताब से पढ़ना चाहते हैं परचेस कर सकते हैं। आई थिंक सारी चीजें आशीष सर हम लोगों ने बच्चों को बता दी, सारे डाउट क्लियर कर दिया। आई थिंक अब किसी का कोई डाउट बाकी तो नहीं होगा।
बिल्कुल सर, इसमें सर मैं एक चीज ऐड करना चाहूंगा। देखिए बैंकिंग प्रिपरेशन के लिए तो आपको सुमित सर ने बताया कि सारी बुक्स आपको यहाँ पर आप इन्हें अवेल कर सकते हैं और इसका भी बहुत छोटा ही टिकट साइज है, एक हज़ार दो सौ निन्यानवे है। सिक्स बुक्स आपको मिल रही है, पूरा बैंकिंग सिलेबस कवर होगा। कई सारे कैंडिडेट के मन में ये सवाल आ सकता है सर JAIIB के लिए भी क्या ऐसा कुछ है स्टडी मटेरियल? तो बिल्कुल हमारे पास JAIIB dbf के लिए भी ऐसा स्टडी मटेरियल है। आपको फिजिकल कॉपीज भी मिल जाएंगी इन बुक्स की JAIIB dbf के लिए। आप उसे हमारे pw ऐप से, जो हमारा pw स्टोर है, आप वहां से जाके उसे बाई कर सकते हैं। और जीबीएफ, JAIIB, DIBF examination के लिए दोनों के लिए ई बुक्स भी अवेलेबल हैं। तो दोनों ही ऑप्शंस आपके पास हैं, ई बुक्स भी आप ले सकते हैं या फिजिकल कॉपी अगर आप लेना चाहते हैं। और बहुत क्रिप्स और बहुत बहुत अच्छी बुक डिजाइन की गई है, जो हमारी फाइंडिंग्स पिछले एग्जामिनेशन में रही है, एग्जामिनेशन पैटर्न चेंज होने के बाद उसके अकॉर्डिंग ही आपकी बुक्स को डिजाइन की गई है DBF के लिए, तो वो भी आप ले सकते हैं, वो भी आप अवेल कर सकते हैं pw स्टोर से। तो अगर देखें तो सारी चीजें आपको मिल रही हैं। 18 प्लस बैंक एग्जामिनेशन कवर हो रहा है, बैंक में जाते हैं तो भी आपको JAIIB देना है, नहीं जाते तो DBF आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जो JAIIB के इक्विवेलेंट है। सेम सिंगल सब्सक्रिप्शन पर, सेम बैग पर, इसी महापैक पर आपको सारी चीजें आपको एक जगह पर मिल रही हैं। बुक्स भी आपको मिल रही हैं, JAIIB और DBF के लिए ई बुक्स और फिजिकल कॉपी दोनों ही अवेलेबल हैं। सुमित सर ने बैंकिंग के लिए आपको बताया तो बैंक्स की भी बुक्स आपको मिल जाएंगी। तो live classes, recorded classes, mock test, practice test, ये सारी चीजें, डीपीपीज, क्लास नोट्स और इसके अलावा बुक्स, ये सब कुछ आपको एक ही सब्सक्रिप्शन पर मिलेगा। मैं फिर से आपको सारी चीजें बता देता हूँ। टिकट साइज बहुत छोटा है, सब्सक्रिप्शन आपको सिर्फ चार हजार चार सौ उनचास में मिलने वाला है इस महापैक का। वैलिडिटी पूरी एक साल की होगी। वैलिडिटी का मतलब है जैसे ही आप इस बैच को सब्सक्राइब करते हैं आपको एक साल की वैलिडिटी मिलेगी, सारे एग्जामिनेशन आप बैंक के कवर करेंगे और JAIIB के दो एग्जामिनेशन यानी DBF के दो एग्जामिनेशन आप कवर कर सकते हैं, इसे दो एग्जामिनेशन आप दे सकते हैं, दो एग्जामिनेशन में अपीयर होंगे। अक्टूबर में जो 20 अक्टूबर से शुरू है और मई जून का जो एग्जामिनेशन है आप उसको भी इसी बैच से कवर कर सकते हैं, क्योंकि आपके पास कुल तीन साल या पांच अटेम्प्ट होते हैं DBF एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए। तो अगर कोई दो पेपर क्लियर करते हैं आप इस बार और दो पेपर क्लियर करते हैं नेक्स्ट टाइम, तो भी आप क्वालिफाइड ही माने जाएंगे, तो भी आप JAIIB के इक्विवेलेंट ही होंगे और ये बात JAIIB पर भी लागू होती है। तो मुझे उम्मीद है सारी चीजें सुमित सर हम लोगों ने पहुंचा दी है कैंडिडेट तक।
यस सर, सारी चीजें हो चुकी है। तो फाइनली आप लोगों को बता दे बेटा, इस महापैक का मोटिव जो है वो सिलेक्शन के साथ भी और सिलेक्शन के बाद भी आप लोगों का फायदा कराना है। कैसे आप लोग प्रमोशन ले सकते हैं, कैसे आप लोग आगे ग्रोथ ले सकते हैं, सारी चीजें आप लोगों को इस महापैक के थ्रू मिल जाएगी। तैयारी तो आपकी चल ही रही है जबरदस्त, और अच्छे बेटर तरीके से तैयारी कर सकते हैं। जिन बच्चों को कोई भी डाउट है, नंबर आप लोगों को दे दिया, कॉल करके अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं, एनरोल कर सकते हैं। बाकी हम लोग फिर मिलते हैं रेगुलर सेशन में। Ashish sir thank you so much जो इतने अच्छे से बच्चों को गाइड किया है।
तो हाँ ओके, तो बच्चों मिलते हैं फिर हम लोग अपने नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you so much, bye bye, take care.
Thanks a lot sir, thanks a lot. Thanks a lot.